मैं satyajeet सभी को नमस्कार करता हूँ। जो भी मुस्लिम, हिंदू या किसी भी मजहब या किसी भी मान्यता को मानने वाले लोग एक दूसरे से किसी भी वजह से नफरत करते हैं, वो ज़रा ध्यान से सुने। मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर करना, कहा गया है। समझने वाली बात यह है कि आप किसी मुस्लिम या हिंदू को या किसी और मान्यता वाले व्यक्ति को जो बेकसूर है उसको प्रताड़ित करते हैं, परेशान करते हैं या उसका किसी भी प्रकार से बुरा करते हैं, यदि कोई भी, तो क्या राम खुश होगा? क्या राम मूर्ख है? नहीं, राम मूर्ख नहीं है। भगवान या कोई भी देवी देवता मूर्ख नहीं है। उनको आपके कर्म पता नहीं है क्या? कोई भी किसी को मारेगा, परेशान करेगा, हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो, चाहे अपनी जात में, मजहब में या दूसरे में, भगवान, दुर्गा देवी, सीता, राम, हनुमान कैसे खुश होंगे? समझिए जरा बात को। वो बेवकूफ नहीं है। मजहब या मान्यताएँ ये इंसान को सही रास्ता दिखाने के लिए है, बुरे रास्ते पे ले जाने के लिए कतई नहीं है। एक दूसरे को मत मारिए। अल्लाह, ईश्वर सब देख रहे हैं और उनको सब कुछ पता है। जो भी लोग ऐसा पाप कर रहे हैं बेकसूरों को, चाहे वो किसी भी मजहब के हों, किसी भी जात के हों, किसी भी श्रेणी के हों, किसी भी स्थान के हों, किसी भी मान्यता के हों, बेकसूर हैं, उन्हें परेशान करेंगे, चाहे जानवर हों चाहे इंसान हो, तो ऐसे लोग सजा भुगतेंगे। मनुष्य जाति समझदार है, उनकी अपनी अपनी बुद्धि है, ज्ञान है। किस लिए है? उनकी जिम्मेदारी है लोगों की कि वो जानवरों की रक्षा करें, पेड़ पौधों की रक्षा करें, प्रकृति की रक्षा करें, उनको सुखी करने का बंदोबस्त करें। वो धर्म होगा, शुभ शुभ फल मिलेंगे। जहाँ आप एक दूसरे को परेशान करेंगे, बुरा करेंगे, चाहे वो आतंकवादी हो चाहे नॉर्मल इंसान हो, पाप पाप होगा वो, और उसके परिणाम ऐसे लोगों को भोगने होंगे, बच नहीं सकते। मुझे गालियाँ देने से किसी का काम नहीं चलेगा। मैं कौन हूँ, क्या हूँ, आप सभी नहीं जानते। साधारण इंसान हूँ, समझा रहा हूँ। भगवान।